तो कल भी अमनों रेय आप्टिक्स ही किया था रेय आप्टिक्स में मिरर्स नहीं कर रहे थे स्वेरिकल मिर्स आज इसके दू-तिम क्वेस्टिन करें गार उसके बाद रिफ्राक्शन स्टार्ट करेंगा तो तो मॉल्टिपल रिफ्लेक्शन वाले क्वेस्टिंज आज हम लोग को करने हैं जहां पर कि दू मिरर इन्वाल्ट होता है तो ऐसे केसिस में आपको बताया हुआ होगा कि कौन से मिरर में पहला रिफ्लेक्शन होगा तो जैसे यह व्यक्शन है एक्वेस्टिपल फाइंट पोजीशन आफ फाइंट पोजीशन आफ फाइनल इमेज आफ्टर थी सक्सेसिव रिफ्लेक्शन तेकिंग फर्स रिफ्लेक्शन ओन एंवन गिवन रेडियस ऑफ प्रवेचर अव कंकेव मिरर इस 20 संटिमेटर तो पहल एक एक करके हर रिफ्लेक्शन की बात करें पहले रिफ्लेक्शन के लिए हमारा जो यू है यह माइनस फिफ्टीन हो गया और एफ जो है एफ इस एक्वल टू यह रेडियस ऑफ करवेचर 20 है तो माइनस 20 बाइटू माइनस ऑफ 10 हो गया ठीक है और अब हम लोग वी निकाल लेते हैं सो 1 by V plus 1 by U is 1 by F इसमें substitute कर लेंगे तो 1 by V minus 1 by 15 is minus 1 by 10 सो 1 by V is 1 by 15 minus 1 by 10 LCM ले ले लेते हैं 30 2 minus 3 minus 1 by 30 तो V is equal to minus 30 cm इस वाले तो यह जो इमेज बनेगा यह इंटरमीडियेट इमेज फर्स्ट वाला जो बना यह हमारा बना इधर से 30 cm ठीक माइनस साइन बता रहा है कि इधर अब्जेक्ट है उदर इमेज बन रहा है ठीक है रियल इमेज बन रहा है अब यह 30 cm पर तो इस वाले मिरर से इसका डिस्टेंस कितना हो जाएगा 40 माइनस 30 10 cm हो जाएगा तो अब हम लोग सेकेंड रिफ्लेक्शन के बारे में बात करते हैं सो फॉर सेकेंड रिफ्लेक्शन अब इसके लिए इस मिरर के लिए यह अब्जेक्ट के तरह काम करेंगा इंटर्मीडियेट इमेज है सो आइवन एट्स अब्जेक्ट फर दे सेकेंड मिरर एंड यू हीर विल बी इक्वल टू माइनस ऑफ 10 सेंटिमीटर ठीक है अब यहां पर यह प्लेन मिरर वर्ट्वाल इमेज बनेगा हमें सा वी इस इक्वल टू क्या बन जाएगा प्लस 10 सेंटिमीटर जितने अब यह जो सेकेंड इमेज है यह फिर से इस एमवन मिरर के लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगा थर्ड रिफ्लेक्शन में सो पर थर्ड रिफ्लेक्शन मिरा थर्ड रिफ्लेक्शन के लिए आओ यू देखोगे और रोफ एक्स एजड ऑब्जेक्ट ठिक थर्ड रिफ्लेक्शन में है चाईडू सेंटेमीटर सेकेंड सेंटिमीटर हो गया यह डिस्टेंस 40 प्लस 10 50 सेंटिमीटर यू इस एक बार मिर फॉर्मूला लगाएंगे 1 बाई वी प्लस 1 बाई यू इस एक बाई बाई फ्लस पुट करेंगे 1 बाई वी मिनस 1 बाई 50 मिनस 1 बाई 10 1 बाई वी इस 1 बाई 50 मिनस 1 बाई 10. इस इस फिफ्टी 1 माइनस 5 माइनस 4 बाई 50 वी माइनस 50 बाई 4 माइनस 12.5 तो वी इस इकल डू माइनस 12.5 हो गया तो मतलब इदर से जहां पर अब्जेक्ट रखा उसके 2.5 कैसे भी बता सकतो यह भी बता सकतो कि इस मिरर से राइट में 12.5 cm पे जो भी पोजीशन हो बताला झाल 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 लेख लिया बच्छो? तो यहां पर देखिए यहां पर देखिए अब यह जो मिजर है यह हमारा इसका फोकल लेंद दे रखा है इसका भी फोकल लेंद दे रखा है तो अब एम वन फर्स्ट रिफ्लेक्शन में लेखिए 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 ना फॉर्स्ट रिफ्लेक्शन रोम अगर होता है तो यहां यूज इूश इपल तो minus 10 cm हो गया ठीक है so u is equal to minus 10 cm और f is equal to plus of 10 cm है convex mirror है इसे लिए और 1 by v plus mirror formula लगा लेंगे so 1 by v minus 1 by 10 is equal to 1 by 10 1 by v is 1 by 10 plus of 1 by 10 which is equal to 2 by 10 that is 1 by 5 so v is equal to 5 cm now v ka value 5 cm हो गया मतलब यहां पर से कहीं जो इमेज बना i1 यह 5 cm पर बना अब यह टोटल यह जो i1 acts as so for second reflection i1 acts as object for m2 अब यहां पर जो u लेंगे m2 के लिए तो 45 plus 10 55 plus 5 60 cm u is equal to minus 60 cm हो गया ठीक है और f is equal to minus 20 cm mirror formula अब लगाएंगे 1 by v plus 1 by u is 1 by f 1 by v minus 1 by 60 is minus of 1 by 20 so 1 by v is equal to 1 by 60 minus 1 by 20 lcm 60 लेंगे 1 minus 3 minus 2 by 60 minus 1 by 30 so v is equal to minus of 30 cm so v is equal to minus 30 cm मतलब यहां पर से इदर इस point पर आई टुए बनेगा 30 cm के distance is it clear yes sir now next question ऐसा ही है वह आप लोग करेंगे करके उनको बताएंगे answer यह लिख लिख लिखे है अपने so basically गवराना ने बस you know clarity of thought रखना है उसको एक एक step wise करेंगे कि चीजें असान ही हैं कोई difficult नहीं होगा आप कॉम्बिनेशन और मेरेर के questions पूछे जाते हैं का फिर इंफाक्ट यहीं सेंट कॉंसेप्ट हम लोग लेंस प्लस मिरर कॉम्बिनेशन जो हम लोगने सिभी सी में भी किया था वहां भी useful होता है लिख लिए सब्सक्राइब यह करके बताईए आंसर इसका आंसर आंसर इंफ आंसर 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 इंफ किया दिए में प्लस म слब्सक्राइब इंफ सब्सक्राइब इंफ इंप इंप हाब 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 पुआ आ हाब हाब हुआ झाल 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 तर्टी सेंटीमीटर रहे आंसर प्लस थर्टी सेंटीमीटर रहे आंसर तो यहां पर अब्जेक्ट रखा वाया है फर्स्ट रिफ्लेक्शन फ्लस पर्स्ट रहे तर्समा सब्स्ट रहे रहे लिए अब लोग यू सीज तर्टीमीटर रहे लिए अब व प्लस वाय यू इज तो न्यू रहे वे बॉग यू साल तो 1 बाइ 30 माइनस 1 बाइ 20 माइनस 3 माइनस 1 बाइ 60 वी इस इकल टू माइनस 60 सेंटिमेटर अब देखो 30 प्लस 15 45 माइनस 60 मतलब यहां पर कहीं पर पहला इमेज बनेगा ठीक है आइवन यहां पर और यह टोटल 60 है इधर से यह जो डिस्टेंस होगा यह 60 है तो इसका मतलब कि यह जो डिस्टेंस होगा यह 15 हो राइट 15 सेंटिमेटर तो ना सेकेंड रिफ्लेक्शन में यह देखो अब्जेक्ट क्या हो गया वर्च्वल हो गया इसके लिए यह पोल है और यह कन्वेक्स मिरर है अब्जेक्ट वर्च्वल हो गया सेकेंड रिफ्लेक्शन में अब्जेक्ट तो इसमें यू इस इकवर्टू प्लास ओफ फिफ्टीन सेंटिमेटर करेंगा ठीक है क्योंकि यह वर्च्वल अब्जेक्ट है तो प्लस ओ फिफ्टीन सेंटिमेटर होगा यहाँ पर फिफ्टीन सेंटिमेटर उगा यहाँ पर फ फिफ्टीन फिफ्टीन is 1 by 10 so 1 by V is 1 by 10 minus 1 by 15 3 minus 2 so this is plus 1 by 30 so V is equal to 30 cm plus 30 cm plus 30 cm नमतलब यहां पे कहीं से image I2 बनेगा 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 है बनेगा है बनेगा है तो झाल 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 यह सो a refraction of light refraction of light now deviation or bending of light rays from their original path while passing from one medium to another is called refraction basic definition refraction is due to the change in speed of light as light passes from one medium to another so if the light is incident normally then it goes to the second medium without bending but still it is called refraction refractive index absolute refractive index mu is equal to c upon v so c upon v speed of light in vacuum by speed of light in medium more or less refractive index or medium implies less so ये जो अगर जदा refractive index होगा तो less speed होगा less refractive index होगा तो more speed होगा therefore medium is called जदा refractive index है तो denser medium होगा less refractive index है तो rarer medium होगा now higher the value of refractive index optically denser will be the medium frequency of light does not change during refraction so refraction frequency of light does not change refractive index of the medium relative to vacuum mu vacuum is 1 and mu air is greater and equal to 1 so we always call 1 यह 1 ही मानते हैं, average value जो water का 4 by 3 और glass का 3 by 2 है, वैसे यह सारे values questions में दिये होते हैं, अगर नहीं दिये हैं, तो इसको उन लोग 1.33 और इसको 1.5 मान के solve करते हैं, laws of refraction, दो refraction का लॉज है, incident ray normal and normal to any refracting surface at the point of incidence and refracted ray all lie in the same plane, called the plane of incidence or plane of refraction, sin i by sin r is equal to constant for any pair of media, which is basically refractive index of medium 2 with respect to medium 1. तो sin i by sin r is equal to mu 2 by mu 1 होता है, sin i divided by sin r is equal to mu 2 by mu 1, यह स्नेल्स law है basically, इसी को अगर थोड़ा extend कर देंगे तो यह v1 by v2 हो जाएगा, speed in medium 1 by speed in medium 2 by is equal to lambda 1 by lambda 2, so wavelength in medium 1 by wavelength in medium 2, यह पूरे extend करके एक साथ ही याद कर सकते हैं, mu 2 by mu 1 is basically refractive index of medium 2 with respect to 1, बहुत तरीके से लिखा जाता है, ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, कैसे भी, यह सारे चीज का मतलब एक ही है, relative refractive index of medium 2 with respect to medium 1. the refractive index of second medium with respect to the first medium speed of light in यह जिस 3 x 10 to the power 8 meter per second now the special cases पहला normal incidence जब आय होता है तो from Snell's law r b 0 होगा sin i by sin r is equal to effective index तो अगर sin i 0 है तो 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 दुमारा r b 0 होगा तो इसमे जब एक नॉर्मली इंसीदेंट होगा कोई भी रहे तो वो स्टेट एव कि लौ कई वो एक उसीदेंट है रहे टो रहे तो बेना कोई बेंट किये मैं लई drowned ंजो फ्ला इना कोई बीन knees वेंड वे बंड संब्रल चाल अन्ट संब्रेंट सैवागा वेफिस सीत लेंड स्वेंड यह संब्रग The first one, a light ray deviates by 30 degree, which is one third of the angle of incidence. So, when it gets refracted from vacuum to a medium, So, when it gets refracted from the vacuum, you can find the refractive index of the medium. So, this is our I and this is R and this is the deviation is delta. So, delta is equal to I minus R. A light deviates by 30 degree, which means 30 is equal to I minus R, which is one third of the angle of incidence. So, delta is equal to I upon 3, so I is equal to 3 times delta, 3 into 30 means 90 degree. So, now 30 is equal to 90 minus R. So, R is equal to 60 degree. So, I 90 degree, R 60 degree. Now, find the refractive index of the medium. So, refractive index of medium 2 with respect to 1 is same as refractive index of medium 2 is equal to sin I by sin R, sin 90 degree by sin 60 degree. 1 divided by 1 divided by root 3 by 2, which is equal to 2 by root 3. Now, 40th question is. A light rays incident on the left is equal to 0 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 is equal to 0. So, this is a glass sphere at an angle of incidence 60 degree, glass sphere is equal to 0. And the light rays incidence at an angle of 60 degree as shown. 6. So, thisğı is A light rays across the face. So, if the light rays are adding an angle to 0 is equal to 0 north. यहां पे जो नॉर्मल है वो सेंटर से ज्वाइन कर देंगे इस पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पे अब यह डेंसाइटू रहर जा रहा है तो इसको जाना चाहिए था स्थ्रेट बट इट विल बेंड अवे फ्रॉम दे नॉर्मल तो कुछ इस तरह से इस डिरेक्शन में आ गया ठीक है अब आपको यह करना है कि find the angles R, R' हम लोग को यह एंगल R, R' निकालना है ए और टोटल डेविएशन आफ्टर 2 रिफ्रेक्शन यहां पे जो डेविएशन हो रहा है डेल्टा 1 और यहां पे एक डेविएशन हो रहा है डेल्टा 2 तो डेल्टा 1 अगर हम लोग देखे डेल्टा 1 is equal to यह जो i है कम दो यह i-R हो जाएगा मतलब 60-R हो गया और हो डेल्टा 2 यह जो डेल्टा 2 फर्दर जो डेविएट कर रहा है दाट इस इक्वल टू यह आर है यह टोटल यह माइनस आर हो जाएगा ठीक है तो नेट डेविएशन टोटल डेविएशन इस इक्वल टू डेल्टा वन प्लस डेल्टा टू खेर अब हम लोग फॉर्स सर्फेस पे पहले पॉइंट पे जो यह जो स्नेल्स लाव लगा है तो हमारा यह पॉइंट ए है और यह पॉइंट लेक्ट से भी है तो एट ए यूजिंग स्नेल्स लाव साइन ए दो ओ one इंट्यो यह जिस मीडियम में R है, मुझा रूट थी इंटू साइनार हो जाएगा, यह Snell's Law है बेसिकली, तो साइनार मिन्स साइन और सिक्स्टी डिगरी इस इक्वल टू, रूट थी इंटू साइन और साइन सिक्स्टी डिगरी है हमारा, रूट थी बाइ टू, इंटू 1 वाई 3 is SINE R, SO R इस इपल टू टू दिगरी हो गया, SINE R 1 वाई 2 है मतलब R 30 डिगरी हो गया, R का 30 डिगरी वाल्यो हो गया, DELTA 1 इस इक्वल टू 60 वाई 30, विच इपल टू 30 डिगरी हो गया, Now, at B using Snell's law we have root 3 into sin R' is equal to 1 into sin E so root 3 because this is the radius so R is equal to R' which is equal to 30 degree root 3 into sin 30 degree 1 into sin E sin 30 degree 1 by 2 root 3 by 2 is equal to sin of E E is equal to 60 degree E ka value 60 degree ho gya R' 30 degree hai delta 2 is equal to E minus I am sorry R' so delta 2 is equal to E minus R' as 60 minus 30 which is 30 degree net deviation net deviation is equal to delta 1 plus delta 2 delta 1 amara 30 degree hai delta 2 b 30 degree hai do no total deviation 60 degree nilk kya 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 साइना इकल टू रूट थी साइना इसनेल्स लो लगा रहे हैं वह माल लो हमारा आई है और यह आर है इसका refractive index mu1 एसका refractive index mu2 है अब यहां पे साइनाए अपों साइनार is equal to mu2 upon mu1 cross multiply कर लो mu1 into sin i is equal to mu2 into sin r स्नेल्स लो का यह दूसरा रूप है याद करने का ज्यादा असान तरीका है ऐसे करने से इसमें क्या होता है कि जिस medium में हो उस medium में जो angle है उसका sign से multiply होता है refractive index of a medium into sign of the angle in that medium उसी तरह refractive index of other medium sign of the angle in that medium तो हम लोग क्या कर रहे है यहां पे जो refractive index 1 है तो 1 into sin i is equal to यहां पे refractive index इस root 3 है root 3 into sign r लगा रहे है आया समझ में यह स्नेल्स ला होता है तुमको तो पड़ाया है मैंने 10th ICSC में भी इसको आप स्वेनि देखा है नी मुटू भी दिया ओगा यह दिरक ने तो रूट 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 रहे है तुम कहा थे कल आप जो फ्रूट रहे हैं तो फ़रे ऑगा जान कऊ सिवेज़ मिदा आए मैं आइज पार दाता है अच्याए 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 पर चूर केसे विए हुआ निए निए नगी हमेद नगी जाम आजने क्यों नगी करदो कर दो कर दो कर दो इसे बाद क्योंग नो नेक्स्ट वाला इसमें के रहा है फाइंड थेटा ए नेट बाइड ए लाइट रे विन इट्स रिफ्रेक्टेट फ्रम वाटर टू एर यह बहुत सिंपल है सेमें स्नेल्स ला लगा लेंगे मू वाटर इंतु साइन आफ मादलो इसको लो साइन आफ एंगल दे रखा है साइन इंवर्स थीटा बाइफाइब इस एक्वल टू new air into sine of theta A ठीक है हम लोग को theta A निकालना है refractive index water का 4 by 3 हो गया और ये sine of sine inverse 3 by 5 3 by 5 हो गया air का refractive index 1 हो गया sine theta A 3 3 कट गया 4 by 5 is equal to sine of theta A so this का मतलद theta A is equal to sine inverse of 4 by 5 हो गया clear अए बच्छों? yes sir एलीघिया? yes sir next question we find the speed of light in medium a if speed of light in medium b is c by 3 where c is the speed of light in vacuum and light refracts from medium a to medium b making angle 45 degree and 60 degree with respect to the normal so speed of light in medium a if speed of light in medium b is c by 3 speed and a to b this is the medium a and medium b angle of incidence in medium a 45 degree or angle of refraction 60 degree medium b and here is the speed of light in medium b and medium a speed of light in speed of light in medium b is equal to c by 3 and now we know that sin i upon sin r is equal to refractive index of medium b by refractive index of medium a is equal to speed in medium a by speed in medium b and values put the sign i not love sign 45 by sign 60 is equal to v a divided by v b in my love c by 3 so speed of light in a c by 3 into sign 45 1 by root 2 which is equal to c by 3 2 by root 6 so 2 c by 3 root 6 is equal to x so it's equal to x we can learn so this is equal to x this is equal to x which is equal to a which is equal to ही डालने है इसमें c के टर्म्स में ही निकालना है क्योंकि ये c by 3 दे रखा था था ना इसे लिए वहाँ पर दो ऑप्सेंस के साब से करेंगे हम मतलब यहाँ पर c के option c के value में ही दिया हो तो यसे लिए c के value में निकाल के जोंड़ा हुआ अजा आए अब करेंगे निए ठीक है लिए सब्सक्राइब शुत्रें यह कि दुदे में ये क्षैस्टन वोग करो यह कुछ्ट्समेन आ। इन करो यह क्षैस्ट्सक्ट्ट में जुट वे क्षैस्ट्टinging क्वेस्टन vide कर चाह ». झाल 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 तेको क्वेस्टन क्या क्या रहा है? तो तेलिस्कोप से डिरेक्टली ये वाला इंड देख पारा था ठीक है? वन देख वेसल इस कंप्लेटली फिल्ड विद लिक्वेड और रिप्रेक्टिव इंडेक्स 1.5 तेलिस्कोप्ली इसे ब्डेक्टली ये वाला प्रेस्ट प्रेस्टली और ऐसे अंड जुआ झाल तो उस समय उसको जब ये पानी से भर दिया तो आभ ये प्ट उसको दिखे रहा है? करें भें। इनकों दॉत हा कि टूंतो तो बें रर्त भें। इः डेर जए गा हुआए तू पें आए रेज कीुर कि वेधे नूमल मैं आई जुए कीश्यूस्ट में तू है। तो ये वाला पा dites ल texts जीयुघर कौु़ए था इंचेंग तू । He observes a mark at center B of the bottom without moving the telescope or the vessel what is the height of the vessel if the diameter of its cross-section is 10 cm ये पूरा 10 cm है तो उसका हाफ दिख रहा है मतलब ये 5 cm हो गया और ये भी 5 cm हो गया हमें हाइट निकालना है इस वेसल का माल लिजे हाइट इसका है ठीक है अब अगर हम लोग स्नेल्स लॉ देखें तू देखो रिफ्रेक्टि इंडेक्स म्वाटर इन्टु साइन आए इस इकोल तु रिफ्रेक्टि इंडेक्स ओफ एर इन्टु साइनर अब नोटिस करो ये जो है एंगल ऐ है और ये पूरा आर है ठीक है अब यहां पर water का refractive index 1.5 sin i करेंगे perpendicular by hypotenuse perpendicular मतलब क्या है BC BC by BC by BD is equal to mu A air का refractive index 1 sin r is equal to AC by AD ठीक है value put कर लो अब देखो अब यहां पर BD will be equal to root under h square plus 5 square और AD क्या हो जाएगा root under h square plus 10 square values को put कर लेते हैं यहां पर 1.5 into BC 5 upon BD 5 upon root under h square plus 25 1 into AC AC at 10 root under h square plus 100 अब अब इसको solve कर लो इसको इसको उदर लेके चले जाएगे 1.5 into 5 7.5 by 10 is equal to h square plus 25 ka square root divided by h square plus 100 ka square root अब लोग दून अब तरफ square कर लेंगा so squaring we get 7.5 by 10 ka whole square is equal to h square plus 25 h square plus 100 7.5 by 10 0.75 ka square कर लेंगा 0.75 0.5625 into h square plus 100 is equal to h square plus 25 0.5625 h square plus 56.5 तरवो 100 times होगा h square plus 25 में अच्छा वो आपने पहली कर दिया था ठीक है 0.0 तो 56.25 is equal to h square plus 25 तो ये अच्छा आजाए 56 minus 25 31 31.25 is 462 0.4375 h square h square is 31.25 by 0.4375 square 8.45 so h is equal to 8.45 centimeters ये अच्छा ये रभच्छा ये सबने yes sir yes sir अब रिफ्रेक्शन थो multiple layers तो अब जब multiple layers हम लोग करेंगे मालो ये air का है glass का है water है और फिर से वापस air आ गया तो देखो यहाँ पे हर layer में मालो जैसे हम लोग मैंने तुम्हें बताया था है ना कि इसका अगर हम लोग refractive index mu1 लेते हैं इसका refractive index mu2 लेते हैं इसका mu3 लेते हैं और ये मालो mu4 लेते हैं तो refractive index into angle of incidence in that so इसमे mu1 into sin i1 is equal to पहले इस वाले layer के लिए हम इस वाले boundary पे लगा रहे है mu1 into sin i1 is equal to mu2 into sin i2 उसके बाद जब इस वाले boundary पे लगाएंगे ये i2 है ये भी i2 है तो mu2 into sin i2 is equal to mu3 into sin i3 उसके बाद यहाँ पे reflection देखेंगे mu3 into sin i3 is equal to mu4 into sin i4 मानलो ये i4 पहले मानलो this is equal to mu4 into sin i4 now if i1 is equal to i1 is equal to i4 right या mu1 is equal to mu4 ये भी air है ये भी air है then इन दोनों को equate कर लो हमें पता है mu1 sin i1 is equal to mu4 sin i4 ठीक है so mu1 or mu4 equal है cancel हो गया तो इससे sin i1 is equal to sin i4 और this implies i1 is equal to i4 clear yes sir झाल झाल पर चलते हैं यह वही चीज है उसी चीज को बोल रहा है जो अभी हम प्रूफ करके दिखाए ना सेम चीज है प्रूफ दाट एंवन साइवन इस एंट्व साइन इस एंट्री साइन इस एंट्री साइन इस और इसमें यह प्रूफ करना था तो यहां पर पहला जो बांडरी है एर तो ग्लास रफ्राक्शन होगा so mu is equal to यहाँ पे air में refractive index 1 हो गया 1 into sin i is mu into sin r so mu is equal to sin i by sin r हो जाएगा ठीक है now the second refraction takes place from glass to air यहाँ पे it will take place from glass to air तो यहाँ पे mu into sin r is equal to यहाँ 1 into sin e तो अब यह इसको अगर हम लोग solve कर लेते हैं 1 यह जो mu है उसको sin i by sin r put कर लेंगे तो 1 तो यह हमारा sin i by sin r is equal to sin e by sin r हो जाएगा दोनों को equate कर दिया mu को दोनों तरफ ठीक है तो इससे हमारा यह तो cancel हो गया इससे क्या आगया i is equal to e हो गया so does the emergent ray is parallel to the incidence ray तो यह को अभी हम लोग ने multiple refraction वाले में किया भी था सेम चीज है अब lateral shift का जो formula होता है वो कैसे करते है so perpendicular distance between the incident ray and the emergent ray when the light is incident obliquely on a parallel sided refractive glass slab is called lateral shift तो यह जो incident ray का जो direction था और जो refracted ray का जो direction emergent ray का direction है same direction है दोनों आपस में parallel है इनके बीच में जो parallel distance है उसको lateral shift कहते हैं जिसको d से represent कर रहा है अब हमारा यह देखो यह angle r है और यह angle i है यह angle r है तो यह भी angle r होगा अगर यह r है यह total vertically opposite angle से i होगा तो यह जो जितने angle से deviate हो रहा है deviation i-r हो गया यहाँ पर अब हम लोग यह right angle triangle की बात करते है बी ओ के यह वाला जो right angle triangle है इसमें यह angle हमें i-r दे रखा है यह 90 degree दे रखा है तो अब देखो डी यह जो length है डी upon ob so perpendicular by hypotenuse d upon ob is sin i-r यह angle sin i-r d upon ob हो जाए तो d is equal to क्या हो गया ob into sin i-r यह हमारा first equation हो गया right angle triangle अब यह वाला triangle लेते है o and s b यह right angle triangle so on-s b वाले में we have cos r यह angle जो r है cos of this is equal to base upon hypotenuse so this is on-s by ob cos r is equal to on-s by ob ab on-s क्या है thickness of this glass slab तो इसको हम लोग t upon cos r is equal to ob कर लेंगे and d is lateral sift clear अबच्चो? yes sir yes sir now example 46 a ray of light falls at an angle of 30 degree into a plane parallel glass plate and leaves it parallel to the initial ray the refractive index of the glass is 1.5 mu is 1.5 what is the thickness d of the plate what is the thickness d of the plate if the distance between the rays is 3.82 cm to lateral sift मालो thickness d अभी हम formula से चलते है d निकालने बोला और sift d दिया हुआ है तो जो हमारा formula था lateral sift का वो यह कह रहा था अच्छा इसमें और यह सब value दे रखा है 1 by sin inverse 1 by 3 is 19.5 cos 19.5 is इतना sin 10.5 यह सब दे रखा है अब देखो यहाँ पे पहले हम लोग निकाल लेते हैं यह r का value sin i upon sin r is equal to 1.5 sin r is equal to sin i by 3 by 2 sin i का value है 1 by 2 sin 30 degree हो जाएगा 1 by 2 upon 3 by 2 मतलब 1 by 3 आगया r is equal to sin inverse of 1 by 3 यह कितना हो गया 19.5 degree question में दे रखा है तो इसको use कर लिया आपने ठीक है r का value 19.5 degree हो गया so i minus r 30 minus 19.5 10.5 हो गया मतलब यह जो एंगल है यह जो एंगल है अ जिस एंगल is 10.5 degree this is 19.5 degree 10.5 degree है ab sin 10.5 degree ये point A और ये point B और ये point C और ये point D अब in triangle A, B, D D by AB is equal to sin 10.5 जो values दिये है ना उनको use कर रहे हैं इसे लिए हम लोग ऐसे कर रहे हैं so perpendicular by hypotenuse is sin 10.5 sin 10.5 का value 0.18 दे रखा है D ये जो value है 3.82 cm दे रखा है 3.82 by AB चलो यहाँ पर S ले लो इसको जो question में दे रखा है इसको change नहीं करते हैं confusion होगा तुमें so 3.82 divided by AB 0.18 AB is 3.82 by 0.18 so this is 21.22 अब इसके बाद इन ट्राइंगल इसी भी यहाँ पर cos r is equal to d upon AB cos r मुझलब r दे रखा है 19.5 cos 19.5 is d अमे निकालन और AB का value 21.22 so d is 21.22 into cos 19.5 cos 19.5.94 so d is equal to 19.95 centimeter यह दे रखा है अब आखा है अब आखा है because data जो दे रखा तो उसको use करके solve करना था directly formula नहीं नहीं निकाला क्योंकि standard angles नहीं दिये वह इस वज़े से हम लोगोने जिस तरह से proof किया है उसको उसी तरह से solve किया है clear है बच्छो yes इसको लिख लोग इसके बाद फिर आज जन लोग यहीं पे रुकेंगे and I'm not feeling so great है वा दो करें बाद